राधे राधे दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि केले के जो chips हैं वो हम किस तरीके से बनाएँ। आलू के chips तो आप हमेशा खाते रहते हो, एक बार ये केले के chips आप बना करके देखो। तो सबसे पहले तो आपको इसके लिए कच्चे केले चाहिए। तो यहाँ पर जब भी आप अगर मार्केट से कच्चे केले लाओ तो कोशिश करो कि आप उसी दिन बना लो, क्योंकि कच्चा केला जो है chips बनाने के लिए एकदम कड़क होना चाहिए। अगर वो थोड़ा सा भी सौगी हो गया ना, अगर आप इसे स्टोर भी कर रहे हो तो फ्रिज में ही स्टोर करना, जिससे कि जो ये अच्छा सा एकदम कड़क रहे। तो अब यहाँ पर इसे इस तरीके से अच्छे से छील लेना है और छील करके हमें इसे पानी में डालना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी काला पड़ जाता है। तो अब यहाँ पे जो मेरे पास केला है तो ये मैं बाज़ार से तो नहीं लाई हूँ, ये मेरे यहाँ ही बैकयार्ड में ही केले का पेड़ है, उसी में थे। तो अब छील करके इसे इस तरीके से, जिससे आप chips काटते हो ना या सलाद वगैरह स्लाइस करते हो, डायरेक्ट हम पानी में गिराएँगे। तो यहाँ पे देखिए, इससे क्या होगा कि chips आपके जो है काले नहीं पड़ेंगे, अदरवाइज़ ये तुरंत काले पड़ जाते हैं। साथ ही साथ में जो केला है ना मेरे पास, वो थोड़ा सा मोटा नहीं था। केला अगर मोटा रहेगा तो जो chips हैं ना वो भी बड़े-बड़े से निकलेंगे। कुछ को मैंने इस तरीके का थोड़ा सा लंबा-लंबा काटा हुआ है, तिरछा कट लगा के। तो अब यहाँ पर एक कटोरी ले ली है, इसमें लेना है आधा चम्मच हल्दी और एक चौथाई चम्मच नमक और दो से तीन चम्मच के लगभग पानी, और इसको अच्छे से घोल लेना है, नमक को घोल लेना है और इसे अब हम साइड में रख देंगे। तो चलिए अब यहाँ पर देखो, इनको हमने पानी में भिगोया था और दूसरी तरफ कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो डायरेक्ट पानी से निकाल के डालेंगे तो पानी का टेम्परेचर भी कम, तेल का टेम्परेचर भी कम हो जाएगा और जो है इस तरीके से आपको नहीं डालना है और छन छन की आवाज़ भी बहुत आएगी। तो किसी भी कपड़े में, कोई साफ़ सुथरा जो कपड़ा हो उसमें आप हल्का से इन्हें इस तरीके से फैला लो और इस तरीके से दबा के थोड़ा सा बस इसका पानी हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा पानी इसका निकल जाए। ये देखिए। अच्छा, आप चाहो तो अगर आपके पास में और बढ़िया मशीन है chips काटने की तो आप ये केले को, साबुत केले को पानी में भिगो करके रखो और फिर आप डायरेक्ट इसके तेल में ही chips काट सकते हो, जैसे आपने स्ट्रीट वेंडर्स को देखा होगा। और अब यहाँ पर मैं करछी में रख ले रही हूँ, क्योंकि छोटे-छोटे chips हम कितनी देर डालेंगे। और यहाँ पे तेल गरम हो रहा है तो केला डाल के देखेंगे, एक chips यानी हम डाल के देखेंगे, देखो कितने अच्छे से बबल आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि जो है बहुत बढ़िया तरीके से तेल हमारा गर्म है। तो बस गर्मा गर्म तेल में जितना तेल आपने लिया हो कम ज़्यादा उस हिसाब से इसमें हम थोड़े-थोड़े chips फ्राई करेंगे। थोड़े से और डाल लेते हैं क्योंकि अभी काफ़ी जगह है तेल में। और अब हम आँच को मीडियम रखेंगे, हाई नहीं करेंगे। और ये chips हमने काफ़ी पतले काटे हुए हैं, आप चाहो तो थोड़े से मोटे रख सकते हो, उससे ज़्यादा बढ़िया क्रंच मिलेगा आपको। क्योंकि मुझे केले के chips, मैंने एक बार मैं जब गोवा गई थी तो मैंने वहाँ केले के chips ख़रीदे थे, तो वहाँ जब खाया ना मैंने, मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगे, उनका टेस्ट ही अजीब सा था। बट जब मैंने ये घर पे बनाए ना तो ये इनका टेस्ट बहुत अलग था, हो सकता है केले का कोई अंतर हो, बहुत ही अच्छा था। तो देखो अब यहाँ पर इस स्टेज में हम एक चम्मच के लगभग थोड़ा-थोड़ा करके ये जो पानी है हल्दी नमक वाला इसे डालेंगे। इससे क्या होगा, आपके जो chips हैं वो नमकीन बनेंगे और हल्का सा वो कलर आ जाएगा जैसा मार्केट में आता है येलो वाला।
तो हल्दी आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन नमक का पानी ज़रूर डालना, उससे केले में एक नेचुरल सी नमकीन आ जाएगा, आपको अलग से नमक नहीं डालना पड़ेगा। और ये chips सच में बहुत टेस्टी लगते हैं। और जब इनमें बबल्स आना बंद हो जाए कढ़ाई में यानी तेल में, तो आप समझ लीजिए कि अब ये पक चुके हैं और इनका कलर भी बता देगा आपको। मैंने बेहद पतले chips काटे हुए हैं क्योंकि मेरी जो मशीन है उससे इतने ही पतले कट रहे थे, ज़्यादा मोटे नहीं कट रहे थे। तो आप हल्का सा मोटा काटिए या फिर अगर आपको जैसा पसंद हो वैसा काटिए। और बस इसी तरीके से आपने सारा बैच फ्राई करना है। और इस तरीके से ये जो हल्दी का पानी है ये आप कभी भी डाल सकते हो, किसी भी स्टेज पर डाल सकते हो। जब आप स्टार्टिंग में जैसे ही कच्चा केले का chips डालोगे आप तभी भी डाल दोगे तो और भी बेटर कलर आ जाएगा आपको, अगर पीले पीले चाहिए तो। तो अब यहाँ अच्छा, कुछ लोग इसके बड़े बड़े काटते हैं, यानी कि हमने केला के गोल गोल chips काटे हैं, लंबे काटते हैं एकदम बड़ा बड़ा पूरा। तो एक केले में से आ, सात से आठ chips निकल आते हैं, लंबे लंबे वेफर्स जिसे बोलते हैं हम केले के। तो आप वैसा भी करके फ्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे फ्राई करके हमने टिश्यू पेपर में सबको इन्हें इकट्ठा कर लिया हुआ है। अगर कोई स्पेशल मसाला मिलाना चाहते हो तो मिला सकते हो या फिर ऐसे ही खा सकते हो। ये बहुत क्रिस्पी बने हैं, हालांकि अभी बहुत गर्म है, इन्हें हमें पूरी तरीके से ठंडा करना पड़ेगा अभी। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि काफ़ी अच्छे से इन्हें ठंडा करो। गर्म में अगर आप तोड़ोगे तो ये ऐसे ही रहेंगे और बहुत ज़्यादा अगर आप पका दोगे तो इनका कलर एकदम डार्क हो जाएगा, क्योंकि ये पतले भी हैं बहुत। और अब मैं जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएंगे तो इसको मैं थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ, तो नमक मिलाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा मैंने लाल मिर्ची का पाउडर डाल दिया हुआ है, कश्मीरी लाल मिर्च है। आप कोई दूसरा मसाला भी इसमें डाल सकते हो, जैसे कि मैजिक मसाला वगैरह हो गया, वो आप डाल सकते हो। और अच्छे से इसे मिला लो और जब ये खूब अच्छी तरीके से ठंडे हो जाएँ, थोड़ा हवा में सुखा लो इन्हें, तो आप इन्हें एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख लो और कभी भी आप इन जो है मंचिंग कर सकते हो। kele ke chips आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी लगते हैं घर के बने हुए। तो मुझे तो बहुत अच्छे लगे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें।